हेलो दोस्तों, welcome to PW only IAS। Date है आज की 20 अप्रैल 2023 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज़ डिस्कशन के अंदर। देखिए जो डेट होती है ना, ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट होती है। एक्चुअल में होता क्या है कि ना हर पर्टिकुलर डेट के साथ कोई ना कोई चीज़ लिंक्ड होती है। मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ। जैसे अभी अराउंड चार दिन बाद 24 अप्रैल आएगी, ठीक है। तो एक्चुअल में अगर आप नोटिस करोगे ना तो आज से 30 साल पहले यानी कि 24 अप्रैल 1993 को क्या हुआ था। देखो उस टाइम पर जो हमारा पंचायती राज सिस्टम था वो आया था ना। आप जानते हो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट जो हमने किया, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट भी किया, तो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट कहीं ना कहीं 1992 में हमें देखने को मिला। एंड उसके बाद अलग अलग जो हमारी स्टेट असेंबलीज थी उन्होंने इसको अप्रूव किया। फिर बाद में 24 अप्रैल 1993 को ये जो एक्ट था वो इफेक्टिव बन गया। इसी वजह से इस दिन को क्या सेलिब्रेट करते हैं, इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है as a national Panchayati Raj day. बहुत इंपॉर्टेंट रोल हमने देखा है कैसे पंचायती राज ने क्या क्या रोल प्ले किया है, ठीक है। पॉजिटिव नेगेटिव्स काफ़ी बार एडिटोरियल डिस्कशंस के अंदर मैंने भी और सुमित सर ने भी आपके साथ डिस्कस किए हुए हैं, right. In a similar way अगर आप नोटिस कीजिए, जैसे 24 अप्रैल की मैंने स्टोरी बताई, उसी तरह से 21 अप्रैल यानी कि कल की भी एक स्टोरी है। क्या स्टोरी है सर 21 अप्रैल की? देखो 21 अप्रैल को, सॉरी 21 अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है नेशनल सिविल सर्विसेज डे, ठीक है। आप लोग भी सिविल सर्वेंट बनने की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो 21 अप्रैल यानी कि कल को ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर ऐसा क्यों करते हैं हम। देखो 1947 में जब देश हमारा आज़ाद होने वाला था तब की बात है, 21 अप्रैल 1947 को क्या हुआ, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे, ठीक है ना, होम मिनिस्टर हमारे रहे हैं, ठीक है ना, उन्होंने उस टाइम के जो प्रोबेशनरी ऑफिसर्स होते हैं, ठीक है, ऑल इंडिया एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, ठीक है ना, उनके जो ट्रेनिंग स्कूल में गए, ठीक है, जो मेटकाफ हाउस दिल्ली में था उस टाइम, तो वहां पर जाके उन्होंने एक बहुत ही फेमस स्पीच दी और ये स्पीच बहुत ही एक तरह की बहुत ही मोटिवेटिंग स्पीच थी, राइट। एंड साथ ही साथ इन्होंने ना यहाँ पे जो हमारे सिविल सर्वेंट्स थे उनको स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया कह के बुलाया, ठीक है। आप लोग भी कई बार अपने एथिक्स के आंसर में इसको यूज करते होंगे, ठीक है। तो इनको रेफर किया गया सिविल सर्वेंट्स को। अब यही जो पर्टिकुलर डे था 21 अप्रैल 1947 का, अब इसी पर्टिकुलर डे को हमने 2006 के बाद, ठीक है, जो उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, उन्होंने कहीं ना कहीं बोला कि नहीं, इस दिन को हम अब नेशनल सिविल सर्विसेज डे की तरह सेलिब्रेट करेंगे। आई बात समझ में? तो आप लोग भी सभी सिविल सर्वेंट बनने के लिए एस्पायर कर रहे हो तो डेफिनेटली कल का दिन आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी बात को हमारी टीम भी समझती है, ठीक है ना। और यहाँ पे आप नोटिस कीजिए कि कल यानी कि 21 अप्रैल 2023 को 3:30 पी एम पे हमारी टीम की तरफ से एक्चुअल में एक सेशन है, ठीक है, टीम बेसिकली जो बेसिकली मैं कहने का बात कर रहा हूँ कि जो I S Sonal Goyal ma'am है उनकी तरफ से सेशन है, ठीक है, कंडक्ट हमारी टीम की तरफ से करवाया जा रहा है। यहाँ पर देखो मैम बहुत अच्छे इंसाइट्स देंगे अपनी कि किस तरह से आप यूपीएससी को हैंडल कर सकते हो अच्छे से, ठीक है ना। तो जो भी स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं दिल्ली के आसपास हैं तो डेफिनेटली हमारा जो ऑफलाइन सेंटर है P W only S two by eleven near metro pillar number one ninety three Patel Nagar metro, यहाँ पर आके इस सेशन को अटेंड कीजिए। एंड कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजीज एंड साथ ही साथ सिविल सर्विस का क्या रोल है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको मैम यहाँ पे बताने वाली हैं। एंड साथ में ही हम सिविल सर्विसेज डे को भी यहाँ पे अच्छे से सेलिब्रेट करेंगे, राइट। चलो आगे चलते हैं, ठीक है। ये आज की द हिंदू देख सकते हो। देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि इंडिया की पॉपुलेशन मिड 2023 यानी कि इस साल के अंतर्गत ही हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि चाइना से आगे बढ़ जाएगी, ऐसा यूएन ने बोला है। देखो ये थोड़ा डेटा हमें पता होना चाहिए हमारे प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से, but the otherwise mains perspective से ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती हैं, क्योंकि जी एस वन में एक पॉपुलेशन करके हमारा टॉपिक भी है। तो डेफिनेटली आने वाले दिनों में बहुत सारे एडिटोरियल्स आएंगे, I am very sure वहाँ पर डिटेल में डिस्कस हो जाएगा क्या इंडिया को पॉपुलेशन पॉलिसी चाहिए, किस तरह से हमारा जो फर्टिलिटी रेट है थोड़ा कम हो रहा है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो इंडिया का फर्टिलिटी रेट अब दो के आसपास पहुंच गया, जो कि रिप्लेसमेंट रेट 2.1 से अब नीचे है, तो ग्रोथ तो नीचे आई है, which is a good thing, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो। देखो कल मैंने आपको होमवर्क दिया था वोरुक रीजन के रिगार्डिंग, अब इसको एक बार समझ लेते हैं। देखो बहुत ज़्यादा आपको डिटेल में जाने की ज़रूरत है नहीं इस रीजन के रिगार्डिंग, क्योंकि ये इंडिया से संबंधित नहीं है, बट फिर भी हमें थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। देखो जैसा कि आप यहाँ पे मैप में देख पा रहे हो ना, ये दो कंट्रीज के बीच का डिस्प्यूट है, that is Tajikistan और किर्गिस्तान, ठीक है। इसके रिगार्डिंग बहुत बार इनके बीच में झगड़ा होता रहता है, ठीक है। एट द सेम टाइम बाद में फिर सीज फायर भी हो जाते हैं कुछ कंट्रीज के बेसिस के ऊपर, ठीक है। दरअसल में दिक्कत एनक्लेव्स और एक्सक्लेव्स की है यहाँ पे, और बहुत सारे लोग यहाँ पे अक्सर उनकी डेथ हो जाती है। देखो बहुत ज़्यादा डिटेल में मैं इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि प्रीलिम्स में अगर क्वेश्चन बनेगा तो यही बनेगा कि वोरिक रीजन न्यूज़ में था तो कौन सी कंट्रीज के रिगार्डिंग ये न्यूज़ में था, तो वो आपको पॉइंट अच्छे से पता होना चाहिए, क्योंकि इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है तो ज़्यादा हम डिटेल में यहाँ पे जाएंगे नहीं, ठीक है। बहुत ध्यान से हमें पढ़ना होता है क्या चीज़ कितनी रेलिवेंट है। अब कल के लिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ तिगड़े रीजन, ठीक है ना, ये काफ़ी न्यूज़ में ये भी रहा है, तो इसके बारे में थोड़ा लोकेशन इसकी चेक करना कहाँ पर है और मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताना, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is mangrove पितास। अब देखने में लग रहा है कि शायद सर प्लांट की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, मतलब जो मैनग्रोव्स होते हैं उनकी बात कर रहे हैं, बट ऐसा नहीं है। देखो एक्चुअल में हम बात कर रहे हैं किसकी, ये बर्ड्स की बात कर रहे हैं। अब होता क्या ना, ये बर्ड्स जो है वो मैनग्रोव्स में देखे जाते हैं अक्सर, आई बात समझ में, वहां से इनका एक तरह से नाम आया है मैनग्रोव पिटास। अब हुआ क्या है ना, रिसेंटली ओडिशा के अंदर हमने इनका सेंसस हुआ है पहली बार, जहां देखा गया कितना 179 हमें ये बर्ड्स देखने को मिले हैं। अब बर्ड्स के बारे में इनके बारे में थोड़ा हमें पता होना चाहिए। पहली बात तो जैसे मैंने आपको बताया ना कि मैनग्रोव्स के अंदर देखने को मिल जाते हैं, जो पाम ट्रीज हैं, पाम फॉरेस्ट है, वहां पर देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ ही इनको आप देख सकते हो ईस्टर्न इंडिया के कुछ पॉकेट्स के अंदर, जैसे ओडिशा का भीतरकनिका हो गया, वेस्ट बंगाल का सुंदरबंस हो गया, तो पूरा वो वाला रीजन हो गया, ठीक है ना, जो आप ईस्टर्न इंडिया की बात आप देख सकते हो। साथ में इसका अगर आप एरियाज देखो तो Bangladesh, India, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand के अंतर्गत आपको ये पर्टिकुलर बर्ड देखने को मिल जाएगी। ये स्पीशीज हैं किसकी, पैसेराइन बर्ड फैमिली पितेदाई, वहां से ये नाम आया पितास, राइट। इनका आईयूसीएन स्टेटस आपको नियर थ्रेटन देखने को मिल जाएगा और काफी थ्रेट्स हैं इनको, क्योंकि यहाँ पे इनका हैबिटेट लॉस डिस्ट्रक्शन जैसे जैसे हो रहा है अकॉर्डिंगली इसके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट भी हमें देखने को मिल जाता है। तो ये हो गया मैनग्रोव पितास के बारे में। दूसरा हमारा टॉपिक है इप्सा फोरम। इप्सा में मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था, India, Brazil and South Africa यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर ऐसी अक्सर ना अभी रिसेंटली एक, अ, अ, बात आई थी कि यहाँ पर इनका जो फोकस है, डिप्लोमेटिक फोकस, इसको काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज करने की यहाँ पे बात हुई है इप्सा की, इंडिया, ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका की। तो हुआ क्या था, 2003 में इस ग्रुप का फॉर्म किया गया था, ठीक है, ब्राजीलिया डिक्लेरेशन के अंतर्गत, राइट। फिर 2004 में बेसिकली ना इसको एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। स्टार्टिंग इसकी 2003 में हुई थी, बट एज इन, uh, एस्टेब्लिशमेंट अगर हम बात करें ना, क्रिएशन इसकी 2003 में थी, एस्टेब्लिशमेंट एक तरह से कंप्लीट फॉर्म में 2004 में हमें देखने को मिल जाती है। यहाँ काम क्या है, देखो काम है, आप नोटिस करो यहाँ पे आपको एशिया, साउथ अमेरिका और अफ्रीका से कंट्रीब्यूशन देखने को मिल जाएगा। एशिया से इंडिया हो गया, साउथ अमेरिका से ब्राजील हो गया, अफ्रीका से साउथ अफ्रीका, तो तीन अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो इनके बीच में कैसे हम ग्लोबल इश्यूज के रिगार्डिंग कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं, ठीक है ना, और अलग-अलग सेक्टर्स के अंदर हम कैसे कोऑपरेशन कर सकते हैं। साथ में ही आप देखो कितने हम कितने डाइवर्स हैं। अब इंडिया की बात कर लीजिए, साउथ अमेरिका की एज इन, अ, ब्राज़ील की बात कर लीजिए, साउथ अफ्रीका की बात कर लीजिए, कितने मल्टी कल्चरल मल्टी रेशनल यहाँ पे डेमोक्रेसीज हमें देखने को मिल जाती हैं। तो इनके भी हम बीच में एक तरह से कोऑर्डिनेशन की यहाँ पे बात है। यहाँ पर एक इप्सा फंड है, ठीक है, इसको एस्टेब्लिश हुआ था 2004 में, ठीक है, जो, अ, बात करता है कि किस तरह से ह्यूमन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को हमें कहीं ना कहीं इंप्लीमेंट करना है और इसको मैनेज किया जाता है U N O S S S C के द्वारा, यानी कि United Nation Office for South South Cooperation, ठीक है ना। ये तीनों कंट्रीज बहुत ज़्यादा हमारे लिए इस वजह से भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक इप्सा एम ए आर करके याद रखना है। दरअसल में बात कुछ नहीं, एम ए आर का मतलब क्या है, मैरीटाइम एक्सरसाइज है इनके बीच में, अ, इनके बीच में, जो कि किस तरह से हम एक इंपॉर्टेंट जो डिफेंस कॉपरेशन को इंक्रीज कर सकते हैं उसके रिगार्डिंग यहाँ पे डिस्कशन हुआ है, ठीक है। एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दे रहा हूँ 2020 का, मैंने एक, एक बार पहले पूछा था कि जी ट्वेंटी के इनके रिगार्डिंग कौन कौन से मेंबर्स हैं। जस्ट एक तरह से रिवीजन की फॉर्म में इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर बता देना कि क्या ठीक है इनमें से और क्या गलत है। अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is global Buddhist summit. प्रधानमंत्री जी अब क्या करेंगे, ये पहली बार जो ग्लोबल बुद्धिस्ट समिट हो रहा है ना न्यू दिल्ली के अंतर्गत, इसको इनॉग्रेट करेंगे 20 अप्रैल और 21 अप्रैल को ये हो रहा है। अब इसको कंडक्ट किया जा रहा है बाय मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर और साथ साथ I B C, that is International Buddhist Confederation. मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। देखो जैसे आप गांधी जी के बारे में जानते हो सभी के सभी, ठीक है ना। देखो गांधी जी के बहुत सारे आइडियाज रहे हैं, जैसे स्वच्छता का उन्होंने बात करी, उन्होंने बात करी स्वदेशी, स्वदेशी की, ठीक है ना। इसी तरह से उन्होंने नॉन वायलेंस की बात करी, ट्रुथ की बात करी, इस तरह के उनके बहुत सारे आइडियाज़ थे, ठीक है। अब बहुत सारे इन आइडियाज़ को ना हम यूज़ करते क्या क्या कर सकते हैं, हम कहीं ना कहीं मॉडर्न प्रॉब्लम्स का ना सोल्यूशन निकाल सकते हैं, बिल्कुल, और हमने निकाले भी हैं इनफैक्ट, ठीक है। जो हमारा कहीं ना कहीं ये जो ठीक है ना स्वच्छ भारत अभियान है, वो भी कहीं ना कहीं गांधी जी के विजन से ही इंस्पायर्ड है। उसी तरह से अगर आप नोटिस करो तो जो महात्मा बुद्ध है, ठीक है ना, तो महात्मा बुद्ध की भी तो कितनी इंपॉर्टेंट टीचिंग्स रही हैं, बिल्कुल, ठीक है ना। आप सभी ने उनके बुद्धिज्म के बारे में अपने आर्ट एंड कल्चर सेक्शन में पढ़ा भी है, तो बुद्धिज्म की भी बहुत इंपॉर्टेंट टीचिंग्स हैं। अब हम भी यही चीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं कि आज के टाइम पे ना बहुत सारी हमें प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल क्लाइमेट चेंज एक इशू है, पॉवर्टी एक इशू है, कॉन्फ्लिक्ट कितना देखने को मिलता है कंट्रीज के बीच में, और बुद्धिज्म ने तो प्रमोट भी किया है कि एक तरह से हमें हमें वायलेंस नहीं करनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये सारे बुद्धिज्म की जो टीचिंग्स हैं, कहीं ना कहीं हम इनको यूज़ करते हुए हम ये जो मॉडर्न प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल रही हैं, इनका सोल्यूशन कैसे निकाल सकते हैं, इसके रिगार्डिंग यहाँ पे ये पर्टिकुलर समिट हमें देखने को मिल गया। आई बात समझ में? ठीक है। अब यहाँ पे इसकी आप थीम देखिए, responses to contemporary challenges, philosophy to practice, ये यहाँ पे बात करी गई है। यहाँ पर नियरली 170 कंट्रीज के हमें डेलीगेट्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे Mexico, Cambodia, Laos, Thailand, Japan, और साथ साथ डेढ़ सौ इंडिया से भी यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे। अगर हम बात करें आईबीसी की, जिसने फॉर्मेशन जिसने कंडक्ट करवा रहा ना मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के साथ साथ आईबीसी, तो आईबीसी क्या है? आईबीसी का फॉर्मेशन हुआ था 2013 के अंतर्गत। एक तरह की इंटरनेशनल बुद्धिस्ट अम्ब्रेला बॉडी है जो कि कॉमन प्लेटफॉर्म की तरह अकर करती है for all the Buddhist world wide. इसके आपको हेडक्वार्टर्स देखने को मिल जाएंगे कहाँ? न्यू दिल्ली के अंतर्गत, ठीक है जी। नेक्स्ट टॉपिक तरफ चलते हैं, that is super critical carbon dioxide. अभी रिसेंटली क्या हुआ है, आईआईटी मद्रास के द्वारा एक नई रिसर्च करी गई है, जिसके बेस पर उन्होंने बताया है कि हम सुपर क्रिटिकल कार्बन डाइऑक्साइड का यूज कर सकते हैं ताकि जो depleting oil oil and gas reserve जो एक तरह से खत्म हो रहे हैं उनसे ऑयल फ्लश आउट करने के लिए। देखो पहले तो आपको मेजरली समझना ये है कि सुपर क्रिटिकल कार्बन डाइऑक्साइड का मीनिंग क्या है। देखो depending on temperature and pressure हम ना कार्बन डाइऑक्साइड के अलग अलग फेज देख सकते हैं कि अगर उसका एक पर्टिकुलर टेम्परेचर और प्रेशर लाया गया तो वो सॉलिड भी बन सकता है, ठीक है। सॉलिड CO2 आप जानते होंगे, उस तरह से लिक्विड CO2 तो डेफिनेटली जानते होंगे। एक गैस भी होती है, ठीक है, गैस CO2 वो भी आपको पता है। अब यहाँ पर ना कई बार ऐसी सिचुएशन आती है, जैसे मान लो उनका क्रिटिकल टेम्परेचर है वो 31 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा है और क्रिटिकल प्रेशर 73 एटमॉस्फेरिक यूनिट से ज़्यादा है। अब ऐसे सिचुएशन में पता क्या होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ठीक है, वो उसकी प्रॉपर्टीज कहीं ना कहीं बीच में होती हैं, गैस एंड लिक्विड, ठीक है। जब आप कहीं ना कहीं इस क्रिटिकल पॉइंट पे पहुंच गए ना, तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर क्या होता है, उसकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो दोनों की तरह थोड़ी होती हैं, बेसिकली या मिडवे होती हैं between a liquid and a gas. तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके ऊपर जाओगे तो आपको सुपर क्रिटिकल देखने को मिल जाएगा। अब इसकी जो प्रॉपर्टीज हैं हम उसको यूज कर सकते हैं। कैसे यूज कर सकते हैं? एक तो हो सकता है हम कार्बन डाइऑक्साइड सिक्वेस्ट्रेशन के अंदर यूज किया जा सकता है। आप जानते हो ना कार्बन कैप्चरिंग एंड स्टोरेज वगैरह के जो प्रोसेसेस होते हैं, ठीक है ना, जिसके वजह से हम कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को कम करने की कोशिश कर रहे हैं। अब जब हम बात कर लेंगे इस पर्टिकुलर स्टेट की जहां पर दोनों की दोनों प्रॉपर्टीज होती हैं, तो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन में भी मदद मिलेगी।
उसके साथ में अगर आप नोटिस करो, जो हमारा ऑयल का विस्कोसिटी होती है, बेसिकली ऑयल काफ़ी गाढ़ा होता है कई बार, उसकी गाढ़ेपन को हम कम कर सकते हैं using super critical carbon dioxide. और कहीं ना कहीं हमने उसके गाढ़ेपन को कम कर दिया तो उसको रिकवरी करना उसका आसान हो जाता है। आई बात समझ में? इन सीटू का मतलब उसी प्लेस पे जो ओरिजिनल प्लेस होती है वहीं पर हम इस चीज़ को कर सकते हैं एंड उससे ऑयल रिकवरी थोड़ी बेहतर हो जाती है। तो ये सारे बेनिफिट्स हमें सुपर क्रिटिकल कार्बन डाइऑक्साइड के देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ में अगर इसकी मेथड की बात करें ना, तो देखो मेथड का नाम आप ध्यान में रख लीजिए, ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं जाना इसके रिगार्डिंग, पीएचडी नहीं करनी इसकी। Surfactant alternating gas injection approach, S A G injection approach. होता क्या है इसके अंतर्गत ना, यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड को रिजर्वायर, जैसे मैंने बताया ना कि ऑयल रिजर्वायर के अंतर्गत उसके अंदर इंजेक्ट किया जाता है, जहां पर वो सुपर क्रिटिकल बन जाती है। ठीक है, हमने देखा ना कैसे उसकी प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं। साथ में यहाँ पर एक सर्फेक्टेंट हो गया या फिर पानी का यहाँ पे डाला जाता है एंड अकॉर्डिंगली उसके बेसिस के ऊपर हम वहाँ पे ऑयल रिकवरी को इंक्रीज कर सकते हैं। ये यहाँ पर राइटर बात कर रहे हैं, राइट। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, that is गैर लैशरामी। ठीक है, दरअसल में हुआ क्या है ना, ये एक फिश की टाइप है। ठीक है, कहाँ पर सर फिश पाई गई है? ये पाई गई है एक बहुत ही rare fresh water fish Koraput district of Orissa के अंतर्गत। ठीक है ना, अब इसका नाम सर ये क्यों रखा? देखो ये नाम रखा है हमारे जो डॉक्टर हैं, डॉक्टर लाइशराम कौशिगन, जो कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंतर्गत हैं, इनका एक तरह से ऑनर देने के लिए इसका नाम इनके नाम के ऊपर रखा गया है। ये बात समझ में, गैर लैशरामी, तो ये नाम ध्यान में रखो आप, कहीं ना कहीं ये rare fresh water fish species है जो कि कोलाब रिवर के अंतर्गत हमें देखने को मिल जाती है। और जो लोकल लोग हैं यहाँ के उड़ीसा के, ठीक है ना, वो इस पर्टिकुलर जो फिश है इसको खाते भी हैं। ठीक है, ये जनरली ये जो फिश है वो रॉक्स के अंदर हो गया, स्टोन्स के अंतर्गत आपको देखने को मिल जाती है। तो अभी कहाँ देखने को मिली है? कोलाब रिवर के अंतर्गत। ठीक है ना, तो यहाँ पे आप देखिए ओडिशा रिवर, उड़ीसा का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है। ठीक है, कोरापुट डिस्ट्रिक्ट के आसपास हमें देखने को मिल जाएगा। इसका सोर्स है Sinkaran hills of Eastern Ghats in Koraput district और ये एक मेजर ट्रिब्यूटरी है गोदावरी रिवर की। तो ये बात आप डेफिनेटली ध्यान में रखिएगा कि कौन सी रिवर की ये ट्रिब्यूटरी है, राइट। तो इजी था, मुश्किल नहीं है। ठीक है, अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, that is blastomycosis. ठीक है, अभी क्या हुआ है कि कम से कम एक पर्सन की डेथ हुई है एंड अराउंड सौ के अराउंड कहीं ना कहीं उनको ब्लास्टोमाइकोसिस है यूनाइटेड स्टेट्स के अंतर्गत। तो हमें समझना होगा, देखो पहली बात तो समझो ये फंगस से होती है। ठीक है, कल को आपको लिखेगी वायरल से होती है, बैक्टीरिया से होती है, तो आपको ध्यान रखना है कि ये फंगस से होती है। ठीक है, कौन से जीनस का? ब्लास्टोमाइकिस। ये आपको देखने को मिल जाएगा कहाँ पे? मॉइस्ट सॉइल के अंतर्गत हो गया। ठीक है, जो वुड एंड लीव जो डिकम्पोज करते हैं, यूएस के अंदर की बात कर रहा हूँ, वहां पर आपको ये देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर ना आपको माइक्रोस्कोपिक स्पोर्स देखने को मिलते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर स्पोर्स क्या होते हैं? देखो स्पोर्स भी एक तरह के ना सिंगल सेल्ड एंटिटीज होती हैं। ठीक है, आप लोगों ने अपने जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी जिन्होंने अच्छे से पढ़ा है वो जानते होंगे इसको, जो कि कहीं ना कहीं बैक्टीरिया, फंजाई, कोई भी इस तरह से इनको रिलीज करता है, एल्गी वगैरह भी रिलीज करते हैं। तो यहाँ पर हम बात करें फंगस की, तो फंगस के थ्रू ये जो सिंगल सेल्ड एंटिटीज रिलीज करी जाती हैं वो एयर में डिस्पर्स हो जाती हैं, फिर आराम से ट्रैवल कर सकती हैं, ठीक है ना। तो अगर हम इन कहीं ना कहीं सिंगल सेल्ड एंटिटीज को अगर हम इनहेल कर लेते हैं तो हमारे, हमारे अंदर भी ब्लास्टोमाइकोसिस हो सकता है। एक बात और ध्यान में रखना, ये एनिमल्स और लोगों के अंतर्गत नहीं फैलता, इट इज़ नॉट कंटेजियस, ठीक है। तो ये बात आपको बहुत ध्यान में रखनी है क्योंकि यूपीएससी के स्टेटमेंट जनरली इसी तरह से होते हैं कि ये फैल सकती है, नहीं फैल सकती, ये चीज़ें आपको बतानी चाहिए। पर जो सिम्टम्स की बात है ना, सिम्टम्स हमारे अंदर भी वही होते हैं और एनिमल्स के अंतर्गत भी हमें वही सिम्टम्स ही सिमिलर देखने को मिल जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपका फीवर हो गया, आपका कफ हो गया, ब्रीथिंग डिफिकल्टी होगी, मसल के अंदर पेन हो गया, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल जाती हैं। एक बहुत ही एक फेमस एंटी फंगल मेडिसिन है इट्राकोनाजोल, ठीक है। तो ये नाम भी आप ध्यान में रखिएगा, जो कि इसको यूज कर, करी जाती है इस पर्टिकुलर चीज़ को ट्रीट करने के अंतर्गत। तो ये कुछ टॉपिक्स थे जो हमें आज देखने थे, ठीक है ना। इसी तरह से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने आपको कल दिया था ज्योग्राफी का, इसको एक बार क्विकली देख लेते हैं। देखो यहाँ पर क्या पूछा है, इंडियन कोल के कैरेक्टरिस्टिक्स पूछे हुए हैं, तो इसको समझो जरा। देखो एक्चुअल में है क्या ना कि कोल की जब मैं बात करता हूँ तो जो मिनिस्ट्री ऑफ कोल है उसके पास पावर होती है, बेसिकली वो देखती है कि कैसे कोल रिजर्व्स को इंडिया के अंतर्गत मैनेज करना है। अब कोल का ना सिनेरियो देखो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग कैसे है, इंडिया के पास ना अच्छे खासे कोल रिजर्व्स हैं, ठीक है। ऐसा बोलते हैं कि इंडिया जो अराउंड फिफ्थ नंबर पे आता है कहीं ना कहीं कोल रिजर्व्स के मामले में, और साथ में ही इंडिया कोल को काफी अच्छा खासा प्रोड्यूस भी करता है, ठीक है। India is the second largest producer of coal in the world after China. But एक चीज नोटिस करो, India is also the third largest importer of the coal. आई बात समझ में? तो ये बात ध्यान रखना कि इंडिया, इंडिया में रिजर्व्स भी हैं अच्छे खासे, इंडिया प्रोडक्शन भी अच्छी खासी करता है, पर इंडिया को काफी सारा कोल इंपोर्ट भी करना पड़ता है। आई बात समझ में? ये कुछ फैक्ट्स हैं, यूपीएससी ऑलरेडी पूछ चुकी है, तो थोड़ा हमें पता होना चाहिए। देखो जब मैं बात करता हूँ ना कोल की, तो कोल जनरली दो तरह से देखने को मिलता है। एक होता है आपका कोकिंग कोल और दूसरा आप इसको नॉन कोकिंग कोल बोल सकते हो या थर्मल कोल बोल सकते हो। जब बात करते हैं कोकिंग कोल की, ये जनरली हम बात करते हैं जो स्टील मैन्युफैक्चरिंग के अंतर्गत यूज किया जाता है उसके अंदर बनाने के लिए, ठीक है ना। और जनरली जो बाकी है, ठीक है, थर्मल वगैरह का कोल हो गया, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी के लिए यूज हो जाता है आपका, ठीक है, पावर जनरेशन के लिए यूज हो गया। तो ये थोड़ा जो कोकिंग कोल है ना इधर वाला, तो ये थोड़ा हाई क्वालिटी का कोल मानते हैं इसको जनरली हम, ठीक है ना। इसके मतलब इसको, इसके थ्रू हम हाई क्वालिटी कोल को प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब इंडिया में क्या होता है ना, इंडिया में जनरली जो कोल की बात हम करते हैं, जो ज़्यादातर कोल मिलता है इंडिया में, वो थर्मल कैटेगरी का होता है या फिर जो, अ, नॉन कोकिंग कोल कैटेगरी का होता है, ठीक है। कोकिंग कोल मिलता है बट बहुत ही कम मिलता है, ठीक है। जनरली कौन सा मिलता है, थर्मल कोल जो होता है या नॉन कोकिंग कोल हमें देखने को मिलता है। अब ये जो नॉन कोकिंग कोल है इंडिया वाला, इसका क्या होता है, इसमें आपको लो सल्फर कंटेंट और हाई ऐश कंटेंट आपको देखने को मिल जाएगा। कहने का मीनिंग क्या है, देखो अगर हम बात करें ना ओवरऑल दुनिया की, ठीक है, तो पूरे वर्ल्ड के अंतर्गत जो जनरली जो कोल मिलता है उसका अगर हम एवरेज निकालें, कहीं ना कहीं उसका ऐश कंटेंट होता है नियरली पंद्रह परसेंट। पर इंडिया के केस में जो कोल मिलता है उसका ऐश कंटेंट नियरली चालीस परसेंट के आसपास होता है। कई जगह आपको फोर्टी फाइव भी देखने को मिल जाएगा। बेसिकली कहने का मतलब कि as compare to average of the world हमारा ऐश कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है। तो पहला पॉइंट तो बिल्कुल ठीक है। दूसरा पॉइंट वो कह रहा है लो सल्फर कंटेंट, तो ये बात भी दरअसल में ठीक है, ठीक है ना। अबाउट नियरली पॉइंट फाइव परसेंट हमें सल्फर कंटेंट देखने को मिलता है, तो सल्फर कंटेंट भी इंडियन कोल में कम देखने को मिलता है। तीसरी चीज़ है लो ऐश फ्यूजन टेम्परेचर, तो क्या सर ये बात भी ठीक है कि हमारा जो ऐश फ्यूजन टेम्परेचर है वो कम होता है? देखो नहीं, ये बात गलत है। हमारा जो ऐश फ्यूजन टेम्परेचर है वो हाई होता है अराउंड पंद्रह सौ डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो ये बात आपको पता होना चाहिए थी। तो तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाएगा, पहला स्टेट दूसरा स्टेटमेंट ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोकिंग कोल और नॉन कोकिंग कोल के बीच में जो फर्क बताया वो भी आपको कहीं ना कहीं ध्यान में रखना है। इंडिया में कौन सा मिलता है, कैसे उसको यूज करते हैं, ये सारी बातें मैंने आपको ओवरऑल इस सेक्टर की बता दी है, राइट। अब आज के लेक्चर के बेस के ऊपर ये कुछ क्वेश्चंस मैं आपको दे रहा हूँ। इन पर्टिकुलर क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कौन सा ठीक है कौन सा गलत है। इसके अलावा भी मैंने आपको जो क्वेश्चन दिया ना, एक जो जी ट्वेंटी वाला क्वेश्चन दिया है एंड टिग्रे रीजन वाला जो क्वेश्चन दिया है, इन सभी क्वेश्चंस के आंसर भी आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओगे, राइट। कल जो मैंने आपको पांच क्वेश्चन दिए थे उनका मैं आपको क्विकली एक बार आंसर बता देता हूँ। पहला बात कर रहा है प्रलय मिसाइल के रिगार्डिंग, क्या ये सरफेस टू एयर मिसाइल है? नहीं सर, बिल्कुल गलत बात है, ये है सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, ठीक है ना। तो ये बात हो जाएगी आपकी फॉल्स हो जाएगी। हमने इसका देखा भी था किस तरह से ना इसको मिड एयर भी इसका पाथ चेंज किया जा सकता है, तो काफी ये बहुत ही एडवांस मिसाइल हमें देखने को मिल जाएगी। दूसरा है बनवापरा, बनवापरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, क्या अरुणाचल प्रदेश के अंतर्गत देखने को मिलेगी? आंसर is false, ठीक है। एक्चुअल में होता क्या है, जो छत्तीसगढ़ है ना वहां पर आपको ये पर्टिकुलर सेंचुरी देखने को मिल जाएगी। हमने कल डिस्कस भी किया था कि किस तरह से जो वाइल्ड बफेलोज हैं उनको हम ट्रांसलोकेट यहाँ पे किया गया है from Assam to this particular sanctuary. तीसरा स्टेटमेंट सीजीएचएस स्कीम के regarding, central government health scheme, क्या ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज, पेंशनर्स, डिपेंडेंट्स हैं उनके लिए हेल्थ केयर स्कीम है? बिल्कुल ट्रू है। चौथा स्टेटमेंट सूडान, क्या ये नॉर्थ के साइड मेडिटेरियन सी से बाउंड है? नहीं, बिल्कुल फॉल्स है, ठीक है। ये मेडिटेरियन सी के साथ इसकी बाउंड्री टच नहीं होती। तो कौन सी कंट्री थी सर इसके नॉर्थ में? नॉर्थ में इसके आपको इजिप्ट देखने को मिल जाएगा। कल का मैप चेक करना, वहां मैंने सारी चीजें बता रखी हैं। पांचवा परांतका वन, क्या चोला डायनेस्टी को बिलोंग करते थे? बिल्कुल ट्रू है। कल हमने इसके उत्तर में रूट इंस्क्रिप्शन के बारे में पढ़ा था एंड वहां पर इसके रिगार्डिंग हमने पढ़ा, पूरी डिटेल में समझा था कि कैसे चोला डायनेस्टी हो गया, कैसे उनका जो डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन का प्रिंसिपल था वो कैसे वर्क करता था, ये सारी चीज़ें हमने समझी थी। अब इसी तरह से इन पांचों क्वेश्चंस का एंड जो बाकी चीज़ें मैंने आपसे पूछी हैं उनका आंसर भी आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ऐसे ही बताओगे, ठीक है। देखो कुछ लोग मुझे कमेंट्स में पूछ रहे थे कि सर आपकी जो वीकली इकोनॉमी आती थी वो आजकल नहीं आ रही है काफ़ी टाइम से। देखो बिल्कुल ठीक कह रहे हो, ठीक है। देखो एक्चुअल में रीज़न क्या है कि थोड़ा शेड्यूल मेरा पिछले कुछ महीनों से बिजी चल रहा है, तो कहीं ना कहीं मैं उसको डिसकंटिन्यू करना पड़ा था मुझे शेड्यूल की वजह से ही, क्योंकि बहुत कम टाइम मिल रहा था। बट मैं आने वाले दिनों के अंदर, मतलब within one to two weeks, मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर सीरीज़ को मैं रिज्यूम करूँ, जो वीकली बेसिस के ऊपर हर संडे के संडे हम इकोनॉमिक न्यूज़ डिस्कस करते थे काफ़ी डिटेल के अंदर, ठीक है। तो बहुत जल्द वो स्टार्ट हो जाएगी, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। अगर आपको आज के लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel only S nothing else पे जाके इसकी पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो, ठीक है जी। तो ये था आज का डिस्कशन। आई होप आपको आज का सेशन बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्ड वर्क करते रहिए। Good bye and good luck.